हेलो एव्रिवन आज हम वर्क्षिट 74 यानि कार्य पत्रक 74 च्वेटर करने जा रहे हैं आज की जो वर्क्षिट है 24 तारीक वाली करेंगे हम आज उसमें क्या दिया है एक सैंखेकी के बारे में बताया है कि सैंखेकी क्या है इसमें क्या क्या होता है तो यानि सैंखिकी का परीचे कर रहे हैं हम कक्षा दस्वी की तो सैंखिकी क्या होता है बिटा सैंखिकी होता है जो आकडों का संग्र है बहुत सारी बहुत सारे अंकों को किसी भी जैसे माली आपको करना है कि आपके पडोस में कितने रवी नाम के लड़के रहते हैं ठीक है तो ये सब आकड़े है इन सब को इकठा करना उनका विशलेशन करना उनके बारे में बताना उनको प्रस्तूत करना ये सब क्या है यानि जिनका सार्थक होना चीए ठीक है रवी नाम के लड़के कितने है कितने लड़कियां है कितने बच्चे है उन बच्चों में कितनी लड़कियां है कितने लड़के है ये सब चीजों का डाटा इकठा करना आकड़ों को इकठा करना उनकी व्याख्या करना उनके बारे में बताना रस्तूत करना क्या कहलाता है सैंखिकी कहलाता है समझ में आ गया सैंखिकी के सैंखिकी के सैंखिकी के बारे में क्या पूछा है सैंखिकी क्या है अब उनके आकड़े क्या है ठीक है ये सैंखिकी के आकड़े सार्थक सूचनाओं का संग्र है समह कह दो, या इकठा करना, जिनका अर्थ निकलता हो, उस सूचना को इकठा करना, क्या कहलाता है, सांखिकी के आकड़े, जिनका अर्थ हो, अब क्या है, सांखिकी, छीक है, सूचनाओं का संग्रह होता है, आकडों का संग्रह होता है, उसका विशलेशन होता है, व्याख्या होती है, प्रस्तूती होती है, केंद्रिय प्रवर्ती का माप दिया है, केंद्रिय प्रवर्ती का माप क्या है, इसका अर्थ है वित्रन का केंद्र और स्थान, जिसको आप एक्स्प्लेन करें, उसका स्थान और वित्रन का केंद्र, केंद्रिय प्रवर्ती की सबसे समान्य माप पर माध्य होता है, माध्यक होता है, बहुलक, माध्य, माध्यक, बहुलक आप लोगों ने पहले भी पढ़ा हुआ है, माध्य क्या होता है, मालो आपको एक से दस तक की गिनती है, उन सब के अंकों का योग बताना है, तो क्या करते हैं, सभी अंकों को जोड के, और दस से पर बीच का जो बच गया, वो क्या हो गया, मध्यक, मध्यक होता है, जो बीच का होता है, बहुलक, बहुलक क्या होता है, जो सबसे ज्यादा बारी आता है, यह आपने छोटी क्लासिस में भी पड़ा है, बहुलक क्या होता है, जो सबसे ज्यादा बारी रिपीट होता है, ठीक पिछे कोई बड़ा नंबर आगी ठीक है उनको स्मुह में इकठा करना। और जो समूह में नहीं है उन सबको भी क्या करना इकठा करना यानि आपको जड़ते करम में बढ़ते करम में उतरते करम में सबका क्या करना इकठा करना एक ही उसमें पैटरन में लेके आना परीशर क्या होता है परीशर होता है जो आपके आकडो का समूह है उस समूह में सबस पत्चिस से तीस तक पच्चिस से तीस तक पेट्रन क्या दिया है आपको? आपको दिया है पच्चिस से तीस तक ऐसे आपको लिखा होता है ना तो इस पच्चिस से तीस तक में उपरी सीमा ये है तीस निमन सीमा पच्चिस है चीक है? तो उपरी सीमा ये है और निमन सीमा आपकी ये है चीक है समझ में आ गया चीक है अब क्या बूला है ह का पता चल गया भी वर्ग माप होता है उपरी सीमा यानि बड़ी संख्या जो दूसरी से वर्ग अंतराल में दी है बड़ी संख्या राइट हंड साइड पे और निमन सीमा जो लेफट हंड साइड पे छोटी होती है यदि वर्ग अंतराल सतत ना हो तो उन्हें सतत बनाने के लिए निमन सीमा में से 0.5 घटाया जाता है और उपरी सीमा में 0.5 जोड दिया जाता है यानि लगातार जैसे 25, 30, 35, 35, 40, 45 यह लगातार हो गए लेकिन अगर यह चीज़े लगातार नहीं है तो आपको क्या करना पड़ेगा उसमें 0.5 निमन में से तो घटाना पड़ जाएगा यानि 25 में से अगर वो लगातार नहीं है तो 0.5 को घटाना पड़ेगा और उपर जो बड़ी संख्या होती है यानि उपरी सीमा में 0.5 को जोड़ना पड़ेगा समझ में आ गया ठीक है फिर एक relation होता है संबंध होता है भहूलक माध्यक और माध्य में भहूलक में माध्यक में और माध्यक में इस relation को आपको याद करना पड़ेगा ये पेपर में कोशन आता है क्या कुशनाता है बहुलक माध्या और माध्यक में संबंध ग्याद कीजिए या अनुभाव जन्य संबंध बोलेगा वो केंद्रे परवर्ती के तीन मापों के बीच ये क्या होती है केंद्रे परवर्ती है बहुलक माध्यक माध्या इन तीनों के बीच में क्या संबंद होता है क्या संबंद है बहुलक बराबर है माध्यक को तीन से गुना कर दो और माध्यक को दो से गुना कर दो और फिर दोनों को क्या कर दो माइनस करके बहुलक निकाल दो तो ये क्या आ जाएगा अनभव जन्ने संबंध आ जाएगा मितलब इन तीनों के बीच में जो relation है जो एक दूसरे पर depend करते हैं संबंध है वो आपका अगर माध्यक का तीन गुना और माध्यक का दो गुना घटा दिया जाए तो आपका क्या निकल जाता है बहुलक निकल जाता है स्वश में आ गया नेक्स देखते हैं नेक्स क्या है अब मैंने आपको बताया था कि माध्य क्या होता है माध्य क्या होता है बहुलक क्या होता है देखो माध्य यानि आकडों का ओसत जितने कुल आकड़े दिये हैं आपको ठीक है प्रतेक्ष विधी तो होती है जो मैंने आपको बताई प्रतेक्ष विधी क्या होती है जो बताई मैंने आपको कि जितने भी आकड़े दिये हैं उन सबको क्या करो F I X I F I X I मतलब दो होंगे एक तो simple time बताई थी मैंने कि सबको जोड़ो और वही जितनी संख्या दी उससे भाग कर दो अब इसमें जब बड़ी क्लास में आ रहे हैं तो हमारे पस विधियां आ जाती है कौन क्या आ जाती है विधी करने की विधी पहला मैथड है प्रतेक्ष विधी उसमें fy frequency होती है ठीक है एक साइ जो terms होती है वो दी होती है upon जितने हैं वो उन सबको total कर देते हैं फिर एक होती है कलपित माध्य विधी इसका formula a plus fy di upon fy ठीक है यह अभी जब question करेंगे तो आपको समझा जाएगा यह जिस formula है यह आप याद कर सकते हो ठीक है माधिका निकालने का formula l plus n by 2 minus cf communicative frequency होता है upon frequency into h बहुलक निकालने का l plus f1 minus f0 to f1 minus f0 minus f2 into h यह पीटा formula याद करने हैं इनका use करना जब सिखाऊंगे अभी questions करेंगे तो आपको बहुत easily समझा जाएगा बस अभी basic कर रहे हैं अभी इनको formulas को याद कर लेना formula जितने भी दिये हैं आपको माध्यक वर्ग क्या होता है इसको जो वक्षिट में दिया है वह है अंतराल जिसकी संचाई बारमबारता न by 2 से बड़ी हो या लगबग आसपास हो क्या जो बारमबारता मतलब जो बार-बार यारा है संचेई बारमबारता के बारे में पूछ रहा है अगर संचेई बारमबारता न by 2 से बड़ी है या उसके बराबर है लगबग तो वो क्या कहलाता है माध्यक वर्ग कह लगग जिसमें आपका माध्यक निकल के आएगा बहुलक वर्ग क्या होता है वहंतराल जिसकी बारम बारता सबसे अधिक है वहंतराल जिसमें बार-बार कोई चीज ज़्यादा सबसे अधिक है बारम बारता बार-बार रिपीट हो रही है कोई चीज ठीक है XI मद्यमान मद्यामान यानि वर्ग-चीन भी बोल सकते हो मद्यामान से ही समझ रहा है वह कोई चीज मद्या में होगी बीच में होगी यानि उपरी सीमा plus निमन सीमा upon two दोनों सीमाओं को जोड़ दो ठीक है और उसको किस से भाग कर दो दो से भाग कर दो समझ में आ गया तो इस तरीके से ये एक basic सी है कि साइंखी की क्या है इसमें क्या क्या होता है ये आपको इस worksheet में बताया गया है अब जो first question है आपका first question क्या दिया है वर्ग चिन्द क्या है देखो अभी अभी पड़ा हमने वर्ग चिन्द कहलो इसको मध्यमान कहलो चिक है मध्यमान कहलो कुछ भी कह सकते हो उसका क्या होगा क्या answer है उपरी सीमा एक बटे दो उपरी सीमा प्लस क्या निमन सीमा चिक है ये जो है ये first question का answer है आपका next वे हैं तराल जिसकी बारंबारता सबसे अधिक हो सबसे अधिक यहां पड़ी थी हमने ये पड़ी हुई है ये किस का answer है second का answer है वे हैं तराल जिसकी बारंबारता सबसे अधिक हो क्या कहलाता है बहुलक वर्ग क्या कहलाता है बहुलक वर्ग कहलाता है समझ में आया इसमें कोई confusion नहीं है जिसकी बारम बारता सबसे अधिक होती है भूलक होता है ठीक है नेक्स देखो दिये गए आकडों में क्या निकालना है परीसर क्या निकालना है परीसर परीसर मैंने क्या बता है था जो भी आकडे दिये है जो भी आकडे आपको दिये है उनमें पहले क्या निकालो, सबसे बड़ा नमबर, सबसे बड़ा नमबर ढूंडो, इसमें क्या है, 255, 125, 130, 160, सब में, सबसे बड़ा क्या है, 255, 255, माइनस करना है किसको, सबसे छोटे नमबर को, सबसे छोटा नमबर क्या है, 103, क्या है, सबसे छोटा नमबर, 103, अब इनको क्या कर दो माइनस कर दो क्या करना है माइनस तो जब हमने 255 और 103 को माइनस किया तो क्या आया 152 तो इसका अंसर क्या आ गया 152 समझ में आ गया समझा है सबको चीख अगला कोशे केंदरी प्रिवर्ति के तीन मापों के बीच अनुभव जन ने संबंद अभी बताया था मैंने, यह संबंद मैंने अभी बताया था आप लोगों को कौन सा संबंद था, देखो यह लिखा है, यह question लिखा है, बहुलक बराबर है, तीन माध्यक घटा, दो माध्ये, मतलब तीन माध्यक का तीन गुना और माध्ये का दो गुने को अगर मैं माइनस कर दूँ तो आपका क्या निकल जाता है बहुलक निकल जाता है कोश्चन नमबर क्या है ये फूर्थ आप इसके सामने कोश्चन नमबर फूर का अंसर लिख सकते हो क्या लिख सकते हो कोश्चन फूर का अंसर लिख सकते हो इसको कोश्चन फूर बहूलक बराबर है तीन माध्यकटा दो मध्य है क्या लिखोगे बहूलक इसके बराबर है तीन माध्यक माध्यक का तीन गुना गटा दो मध्य मैंने वहां भी निशान लगा दिया है और यहां लिख भी दिया है कि बहुलग क्या होता है माध्यक का तीन गुना क्या होता है माध्यक का तीन गुना और माध्यक का दो गुने को अगर क्या कर दिया जाए आपको माइनस कर दिया जाए तो इन तिनों के बीच में relation आ जाता है उपरी सीमा और निमन सीमा के अंतर को क्या कहते है अभी बताया था, देखो यहां लिखा था उपरी सीमा और निमन सीमा यह लिखा है यह question number 5 का answer है, किसका answer है? 5 का, उपरी सीमा घटा निमन सीमा क्या होता है? वर्ग देखो क्या लिख़ा है work map क्या लिखेंगे हम यहाँ पे work map लिखए दो work map समझ में आ गया अगला है प्रतम ऐ भज्य संक्याओं का मज्ध है पहले तो हमें यह पता होना चीए कि ऐ भज्य संक्या कौन सी है देखो ऐ भज्य संक्या वह होती है जो यहां लिको पहले आप भज्जे संख्या आप भज्जे संख्याई क्या होती है बहुत बारी बता भी चुके हैं क्लासिस में भी आप लोगों को बताया गया होगा वो संख्याई जो संख्या वो संख्याई संख्याई जो एक और स्वयम के टेबल में यानि पहाड़े में आती हो हम क्या कर रहे थी फिर प्राइम नंबर के बारे में बता रही थी मैं आपको प्राइम नंबर क्या होते हैं या भाज्य संख्याई वो संख्याई जो एक से और अपने आप से स्वयम से के पहाड़े में आ जाएं या भाग हो जाएं अपने आप से और एक से यानि जिनके सिर्फ दो गुणंख्याई हो उन्हें क्या कहते हैं एभाज्य संख्याई कहते हैं वो संख्याई या तो जो या तो एक से भागो या अपने आप से भागो उन्हें क्या कहते हैं एभाज्य संख्याई तो उसने बोला पहली पांच एभाज्य संख्याई का मध तो पहली 5 है बाज्य सिंख्या एक नहीं होती क्योंकि सिर्फ एक तो एक के इपहाड़े में आता है हमें तो दो गुलंद खणची है तो दो दो के में भी एक के में भी पांच, तीन, साथ, ग्यारा ये पहले पांच क्या है? प्राइम नंबर से, यानि एभाजे सिंख्या है इनका माध्या निकालना है सबको जोड़ देते हैं और जितने हैं ये, पांच पूछा तो पांच से भाग कर दिया कितना आया? 5.6 5.25, 0.3 मतलब तीन बच गया, पांच का तीस तो अंसर क्या आ गया? 5.6 ये आपकी फर्स वर्कशीट थी आपको समझ आ गई होगी बहुत इजी थी, बस बेसिक बताया हुआ है आप कर लेंगे सब ठीक है? गुडबाई